नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर और हमारे साथ मौजूद हैं राजनीतिक विशेषज्ञ पवन त्यागी जी। तो बहुत बड़ी खबर इस समय ये आ रही है कि योगी आदित्यनाथ जी ने जो कानपुर हिंसा हुई थी उस पर सख्त आदेश दिए हैं और सख्त ऐसे आदेश कि जो आगे जाकर नज़ीर बने और कोई भी ऐसा शख्स जो ऐसे उपद्रव करने की कोशिश करे यूपी पर वो सहम जाए। तो बहुत बड़ा एक्शन हुआ है कि जो कानपुर हिंसा जुम्मे की नमाज के बाद जो वहां पर हिंसा भड़काने की कोशिश की गई, अब उन लोगों पर योगी का बुलडोजर चलने वाला है। सर, आप क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, ये जो हिंसा है, दुख की बात यह है कि कुछ उपद्रवी जो के नाम पर एक धार्मिक स्थल में इकट्ठे हुए, उसके बाद उन्होंने बवाल किया।
जी।
लेकिन जिस तरह से Akhilesh yadav का ट्वीट आया है, Akhilesh yadav इस पूरी हिंसा के लिए ये कह रहे हैं कि साहब Nupur Sharma ने जो बयान दिया था उसके लिए ये दंगा हुआ है और राष्ट्रपति जी और प्रधानमंत्री जी के रहते जो शहर में है, uttar pradesh में है, ये इंटेलिजेंस फेलियर है। मैं ये पूछना चाहता हूं अखिलेश जी, आप मुझे ये बताइए कि आप जो है इस हिंसा के करने वालों पर एक शब्द नहीं बोले कि जिन्होंने बाकायदा यहां जबरदस्ती वो मार्केट बंद करा रहे थे। आप ये देखिए कि कोई अपनी दुकान अगर मर्जी से नहीं बंद कर रहा तो आप जबरदस्ती क्यों बंद करा रहे हो? क्यों ये दिखाना चाहते हो कि Nupur Sharma के बयान पर लोग विरोध में हैं, जबकि वो विरोध में नहीं है। मुट्ठी भर लोग कोई घर से निकलेंगे और वो पत्थरबाजी करेंगे, लोगों को डराएंगे, धमकाएंगे, तो uttar pradesh में तो ये अब चलेगा नहीं। uttar pradesh में हमने पहले भी देखा जिस तरह से बुलडोजर कार्रवाई हुई, लोगों के घर गिराए गए, लोग जेल के अंदर बंद किए गए, तब ओवैसी जैसे नेता सामने आते हैं और वो बयानबाजी कर रहे हैं कि टारगेट केवल मुसलमानों को किया जा रहा है, टारगेट केवल एक धर्म को देखकर किया जा रहा है, बुलडोजर धर्म देखकर चलाया जा रहा है। मैं आज ओवैसी से पूछना चाहता हूं कि आप ये देखिए पूरे uttar pradesh में क्या कहीं कोई ईंट पत्थर पुलिस पर चला रहा है, कहीं कोई दंगे करा रहा है? सब दहशतगर्द जितने भी हैं वो डरे हुए हैं क्योंकि योगी जी हैं। लेकिन एक यदि कोई वर्ग ऐसा है, यदि मुट्ठी भर लोग ऐसे हैं कि वो ये सोचते हैं कि हम इस uttar pradesh के कानून व्यवस्था को धता बताकर यहां कुछ लोगों को डरा धमकाकर उनकी दुकानें बंद कराएंगे, पुलिस आएगी तो उन पे पथराव करेंगे, तो फिर पुलिस जब लाठी चार्ज करती है या बुलडोजर जब चलना तय होगा तो वो किन पे चलेगा? जिन्होंने पथराव किया उन पर, या ऐसे लोगों पर चले जो पीड़ित हैं? तो ओवैसी जैसे लोग या अखिलेश जैसे लोग ये कहीं ना कहीं ऐसे लोगों को बढ़ावा देते हैं जो इस तरह की हिंसा करते हैं, उन्माद फैलाते हैं, माहौल खराब करते हैं। होता तो ये कि ओवैसी को कहना चाहिए कि भाई मैं सभी से कहना चाहता हूं शांतिपूर्वक तरीके से अपना कोई भी प्रदर्शन करे, विरोध प्रकट करे, सबको अधिकार है। लेकिन ये कौन सा तरीका हुआ कि आप इकट्ठे होंगे और फिर जबरदस्ती लोगों की दुकानें बंद कराएंगे, जो दुकान बंद नहीं करना चाहेगा उसको मारेंगे पीटेंगे। और यहां आपको एक चीज और बता दूं, कानपुर में मेरे जो पत्रकार मित्र हैं और लोग, मैं व्यक्तिगत रूप से मेरी मित्रता है, काफी लोग जानते हैं, उन्होंने बताया है कि जिनकी दुकानें बंद कराई जा रही थी जबरदस्ती, वो भी मुसलमान ही थे। यानी यहां हिंदू मुस्लिम नहीं है, मुस्लिम ही मुस्लिम की दुकान बंद करा रहे थे, जबरन दुकान बंद करा रहे थे। एक दिन पहले वहां लिख करके सुबह सुबह लोग सुबह जब उठे हैं तो वहां रात में कुछ दुकानों के शटर पर, दरवाजों पर एक वो पोस्टर लगा दिया गया, प्रिंट निकाल करके प्रिंटर से, कि Nupur Sharma ने बयान दिया उसके विरोध में मार्केट बंद। अब कुछ लोगों ने कहा तुमने लिया है, Nupur Sharma का क्या बयान है। बहुत सारे लोग हमारे शिवजी के शिवलिंग को, जो हमारे सबका आराध्य है, उसको आप फुहारा बताएंगे, आप ये कहेंगे कि ये तो जो है सब झूठ है और आप तो इतिहास को तोड़ मरोड़ रहे हो। आप हमारे भगवान का, देवी देवता का अपमान करेंगे, आप राम जी के अस्तित्व पर सवाल उठाएंगे, कित, कितना अपमान हमारे भगवान का किया। अगर हम एक शब्द बोल दें तो कहेंगे साहब ये हम मानते हैं कि सबके धर्मों का आदर लोगों को करना चाहिए। Nupur Sharma ने यदि कोई ऐसा कहा है, मैंने नहीं सुना पूरा उन्होंने क्या कहा है, लेकिन यदि उन्होंने कोई ऐसा वर्ड बोला है जिससे किसी की धार्मिक भावना आहत हुई है, किसी का अपमान हुआ है, तो Nupur Sharma जी से आप पूछिए, बात यहीं खत्म हो जानी चाहिए। लेकिन फिर भी आपने एफआईआर कराई है, दो तीन एफआईआर उनके ऊपर हुई हैं, महाराष्ट्र में हुई है, कहीं और भी हुई है, तो कानून अपना काम करेगा, उसको करने दीजिए। लेकिन आप ये बवाल करेंगे तो uttar pradesh में कम से कम चलेगा नहीं। uttar pradesh में योगी आदित्यनाथ जी 2017 के बाद से जब से सत्ता में आए हैं, मुख्यमंत्री के तौर पर वो बैठे हैं, पहली प्रायोरिटी uttar pradesh में लॉ एंड ऑर्डर को सुधारने की है। और उस सुधारने में बुलडोजर चलाना पड़े, चाहे पुलिस को गोली चलानी पड़े, चाहे लाठी चार्ज करना पड़े, फिर वो कुछ भी देखा नहीं जाता। प्रायोरिटी लॉ एंड ऑर्डर को सुधारने की है। और ये भी बात पक्की समझ लें ओवैसी और अखिलेश कि जिन पर बुलडोजर चलेगा या चला, जिन पर लाठी चली या पुलिस गोली कभी चलाती है मुठभेड़ में, तो वो अपराधी होते हैं, और अपराधी जो नहीं होते उसके लिए पुलिस को सजा मिलती है, क्योंकि मामला, हर मामला न्यायालय में जाता है। तो ये नहीं है कि आप एनकाउंटर को ये कहेंगे कि साहब फेक हैं। भाई गो तस्करी uttar pradesh में बैन है, गोवध बैन है, तो अगर कोई गो तस्करी करेगा और पुलिस के ऊपर फायर करेगा, तो योगी जी ने भी इंटरव्यू में कहा है, तो पुलिस क्या उनकी आरती उतारेगी? क्या पुलिस मरने के लिए है? क्या पुलिस पिटने के लिए है? और कानपुर से जो विजुअल आए हैं, हमने देखे हैं कि पुलिस खड़ी है, उस पर पथराव किया जा रहा है।
और पुलिस तो लोगों ने, ऐसा नहीं है जो Akhilesh yadav कह रहे हैं कि ये इंटेलिजेंस का फेलियर है। भैया इंटेलिजेंस का फेलियर है, इंटेलिजेंस को, पुलिस को ये जानकारी थी कि कुछ लोग मार्केट बंद कराने के लिए आग्रह कर सकते हैं, लेकिन ये कौन कह सकता है कि आप दुकान पे शटर बंद कराने गए हैं और आप घूंसा मार देंगे, आप कोई डंडा मार देंगे। और इसके अलावा आप देखिए 20 लोग गिरफ्तार भी किए हैं, और इसके अलावा आज रात में पुलिस कह रही है कि एक्शन लेंगे, और एक्शन तो निश्चित रूप से होगा। तो ये माहौल खराब करने की कोशिश है। और Akhilesh yadav जैसे लोग जो कि मुख्यमंत्री रह चुके, वो गैर जिम्मेदाराना इस तरह का बयान कर रहे हैं, क्योंकि वो पत्थरबाजों को और दंगाइयों को वो क्लीन चिट दे रहे हैं और सारा दोष BJP नेत्री वो जो प्रवक्ता हैं नुपुर का बता रहे हैं, जबकि बयान से वो कह चुकी हैं कि आहत हुआ है तो मैं उसके लिए क्षमा चाहती हूं। पुलिस में काम है, कानून को अपने काम करने देना चाहिए। इस तरह की बयानबाजी ओवैसी या अखिलेश जैसे नेता जब करते हैं तो कहीं ना कहीं अपराधियों को वो बढ़ावा देते हैं।
जिस तरीके से देखा गया कि जो योगी आदित्यनाथ जी दोबारा चुन के आ गए थे, वो एक बड़ा मुद्दा था कानून व्यवस्था का, और प्रधानमंत्री जी कई बार कह चुके हैं कि यूपी में को दंगा मुक्त किया है योगी आदित्यनाथ जी ने। तो क्या ये साजिश नहीं हो सकती कि जब प्रधानमंत्री भी यूपी में हैं और राष्ट्रपति खुद कानपुर में मौजूद हैं, उनकी एक साजिश हो सकती है कि इसी बीच ये दंगा कराया गया या दंगा करने की साजिश की गई?
देखिए, ये तो बहुत लोगों के पेट में दर्द है कि ये जो योगी जी हैं, गेरवा वस्त्रधारी एक संत हैं। लोग तो ये कह रहे थे जब मुख्यमंत्री बनाया गया योगी जी को, ये एक साधु बाबा, ये प्रशासन कैसे चलाएगा, ये शासन के बारे में क्या जानता है, ये तो मठ चलाने वाला है। Akhilesh yadav, आपको याद होगा, चुनाव के दौरान मजाक उड़ा रहे थे, ये तो इनको तो लैपटॉप चलाना नहीं आता है, ये बाबा जी से लैपटॉप चलवा दो। मतलब आप एक संत का मजाक उड़ा रहे थे, लेकिन जिस तरह से योगी आदित्यनाथ जी ने uttar pradesh के शासन को चलाकर दिखाया है, आपको बता दूं, मेरी उम्र 50 साल हो गई, मैंने uttar pradesh में नहीं देखा, मैं uttar pradesh का निवासी हूं। इस तरह की विकास की बयार बहाई है जिले जिले में, जिस तरह से विद्यालयों का कायाकल्प किया है, जिस तरह से सड़कों का जाल बिछाया है। मुझे मेरे गांव मेरठ जाना होता है, आज मैं गाजियाबाद से मात्र एक घंटे में अपने गांव पहुंच जाता हूं, ऐसी बढ़िया सड़कें बनी हैं गांव के अंदर तक। और दूसरी बात, बिजली की व्यवस्था जो कभी भी मैंने तो देखा नहीं था अब तक कि इतनी बढ़िया अभी बिजली है कि 24 घंटे गाजियाबाद में बिजली मिल रही है। गांव में पहली बार, मैं तो मेरा बचपन से बड़ा हो गया, मैं गांव में ये कहते थे आ, अब का हफ्ता दिन का है, अगला हफ्ता रात का, यानी 7 दिन का एक सप्ताह होता है। कभी वो रात में आती थी, अगली बार अगले सप्ताह वो दिन में आएगी, मतलब दिन में आ गई तो रात में नहीं आएगी, रात में आ गई तो पूरा हफ्ता दिन में नहीं आएगी, ये टर्म चलता था। योगी जी आए तो ये टोटका खत्म कर दिया और 24 घंटे बिजली है और गांव में भी 20 घंटे बिजली है।
तो ये योगी जी ने जो किया, शासन प्रशासन को टाइट किया, भ्रष्ट लोगों को नौकरी से हटाया, पुलिस किया, सिस्टम को ठीक किया, ट्रांसफर पोस्टिंग के नाम पे जो धंधा चलाते थे नेता वो धंधा बंद किया, तो सब हैप में रह गए कि ये बाबा जी ने कैसे किया, इनको कैसे पता कि ये शासन में ये कमजोरी है, ये कमी है। अरे भैया वो संत हैं, महंत हैं, उनके पास छठी इंद्री भी है, उनके पास तो एक आध्यात्मिक शक्ति है। और योगी जी ने सारे राजनीतिक पंडितों के जो आकलन थे उसको फेल कर दिया। आज एक ट्रिलियन इकोनॉमी बनने यूपी जा रहा है, जिस तरह से निवेश हो रहा है, ये सारे नेता धराशायी हो गए और इसलिए बौखलाए हुए हैं कि ये बाबा जी ने तो यूपी में वो कमाल कर दिया जो कभी सत्तर साल में नहीं हुआ था। तो उनको लगा यार ये तो अब परमानेंट हो गए, तो क्या करें, चाल चल नहीं रही, बिजली व्यवस्था ठीक हो गई, पुलिस व्यवस्था ठीक हो गई, नौकरी बिना भ्रष्टाचार के और नौकरियों में ट्रांसफर पोस्टिंग का धंधा खत्म हो गया। इनको लगा हमारी रोटी कैसे चलेगी। Akhilesh yadav सत्ता से बाहर हैं, अब उनको लग गया है कि बेटा योगी जी तो हो गए परमानेंट, तो इनके पास एक ही रास्ता है कि ये षड्यंत्र करें, ये योगी जी को बदनाम करें। तो ये इनके गुर्गे हैं। मैं गारंटी ले रहा हूं कि जो ये पकड़े गए लोग हैं ना बीस, अभी रात में और पकड़े जाएंगे, कल सूची जब जारी होगी हंड्रेड वन परसेंट इसमें से आधे से ज्यादा समाजवादी पार्टी के कहीं ना कहीं डायरेक्ट इनडायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट आपको नेताओं का मिलेगा। कोई कुछ, कुछ ना कुछ जरूर पद होंगे उनके पास, क्योंकि इनके पास कोई काम ही नहीं है। दंगा कराओ, ब-, योगी जी को बदनाम करो, बस यही काम अब बचा हुआ है विपक्ष में रहकर। हो सकता था ये, ये Akhilesh yadav जी ऐसा ट्वीट करते, आग्रह करते, भाई शांति बना के रखिए, ये गलत हुआ है और दंगा जो है दुखद है, इस तरह की बातें बोलते। लेकिन हमने देखा है, हम तो छोटे से बड़े हो गए uttar pradesh में, हर बार साल में कितनी बार दंगे होते थे जिसको योगी जी ने दंगा मुक्त किया है। आज भी अब ये जिस तरह से कंट्रोल किया है इसको मिनटों में, आप देखिए एक घंटा नहीं लगा, सारा मामला पुलिस ने कंट्रोल कर लिया। ये एक रिकॉर्ड है।
आप ये बताइए कि जिस तरीके से विजुअल सामने आ रहे हैं, काफ़ी एक षड्यंत्र के तहत एक भीड़ बुलाई गई और जुम्मे की नमाज के बाद किस तरीके से पथराव किया गया। अब योगी आदित्यनाथ जी ने इसमें सख्त आदेश दिए हैं कि जो भी इसमें संलिप्त पाया जाएगा सीसीटीवी कैमरा से खंगाल दिया जाएगा और इन पर अब बुलडोजर चलना शुरू हो जाएगा। और इसी बात से सोशल मीडिया पर काफ़ी लोग खुश हैं और वो ये कह रहे हैं जो बुलडोजर योगी जी का कुछ दिनों से नहीं नजर आ रहा था, अब वो चलना शुरू हो जाएगा और कल से आप लोगों को वो विजुअल भी मिलने शुरू हो जाएंगे।
देखिए योगी जी का बुलडोजर कभी नहीं बंद हुआ था। मैं तो रोज देखता हूं, मेरे घर के आसपास गाजियाबाद में घर है, तो आप देखिए रोज अतिक्रमण पर बुलडोजर चल रहा है, अ, वो नियमित रूप से चल रहा है, अपराधियों पर भी चल रहा है। डेली आप अखबार उठाइए, मैं रोज पढ़ता हूं, आज मुठभेड़ में ये पकड़ा, आज वो पकड़ा, गो तस्करों को और बदमाशों को पकड़ा जा रहा है। और जहां तक इस दंगे की बात है, आप देखिए कि ये भी एक रिकॉर्ड है, एक घंटे के अंदर, एक घंटा पुलिस को नहीं लगा, एक घंटे से ज्यादा वो दंगा कंट्रोल हो गया। मुट्ठी भर लोग थे, जिसको Akhilesh yadav कह रहे हैं वो, इंटेलिजेंस फेलियर है। इंटर पुलिस की पूरी तैयारी थी इस बात को लेकर के कोई भी शहर में इस तरह का वारदात ना कर पाए, और आज हर शहर में पुलिस हाई अलर्ट पर है। आप 112 कॉल करके देख लो, आपको कितनी जल्दी रिस्पॉन्स मिलता है पुलिस का। तो ये एक उदाहरण है और निश्चित रूप से बुलडोजर चलेगा और आगे आने वाले लोगों के लिए ये इस बार नजीर बनेगी कि भविष्य में भी कोई किसी के बहकावे में आकर दंगा करने की सोचे भी ना। ये कानपुर का जो दंगा करके कुछ लोगों ने मधुमक्खी के छत्ते पे हाथ लगाया है, इसका परिणाम देखेंगे पूरे uttar pradesh की जनता, इसका परिणाम देखेगी। निश्चित रूप से ये उन लोगों के लिए एक सबक होगा।